अब जो शुक्रियां दोस्तों दरसल हम लोगों को इस समय अपना-पना काम करते होना चाहिए था मुझे अपना थिसिस लिखना चाहिए था आप लोगों का अपना जॉब करना चाहिए था लेकिन आप लोग इतने महत्पूर्ण समय में यहां पर इकटा हैं इसका यह मतलब ह कि आप समझ रहे हैं कि इतियास के किस महत्पूर्ण मोर पर आप लोग यहां पर हैं और मैं यह कहूंगा कि भारत में इतियास की जो धार है जो एक क्रानती आप कहें कि अभी इसी के लगबग एक किलोमीटर के जाएरे में ये समिधान लिखा गया था समिधान सभा के सारे सदस्य यहीं आसपास यहां पर वो जो आज कल कस्तुर्वागांजी मार्क पर होस्टल है वहीं रहते थे बावा साब मेटकर से लेकर सारे लोग आसपास रहे और उन्होंने एक सम्विधान लिखा मैं बहुत गंभीरता से बहुत संजीदगी से ये करना चाहता हूं कि ये प्रतिकरांति का दौर है काउंटर इवलिशन का दौर है रोक सकते हैं तो रोक लीजिए वरना हम लोग पेश्वाई की दौर में वापस जाने की दिशा में बढ़ रहे हैं गंभीर समय इसलिए है क्योंकि भारतिय सम्विधान की जो मूल अधारना है सिक्स्टीन फोर जिसमें कहा गया है कि दो ही आधार पर आरक्षन दिया सकता है दो दो ही वेस है और एक ही आर्टिकल है बहुत ज्यादा नहीं है तीन लाइन है पढ़ लिजिए सिधा सिधा मामल वह उसमें वेकवर्डनेस होनी चाहिए एडिकवेट रिप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए दो ही कटेग्री है तीसरा कोई आप लोगों को पढ़ना चाहिए मुझे लगता है सिक्स्टीन फोर आर्टिकल तीन लाइन का आर्टिकल है अब यह बताईए कि सवर्ण जो है आप बताई सोशली वेकवर्ड है समाजी पिछड़ा पने उनमें मतलब उसका जो भीखारी भी है वह भी आशिरवात देता है मतलब आप उसको रुपिया देते हैं और वह यह यह आशिरवात देता है मतलब फटी फोती टुटी साइकिल मतलब उसको हिंदी बोलने की नहीं टूटेगी पता नहीं क्या-क्या अब सोशली वेकवर्डनेस नहीं है एडिकवेट रिप्रेजेंटेशन इस देश में शवर्ण अपनी आबादी से कम से कम चार गुना ज्यादा रिप्रेजेंटेड है किसी ओफिस में चले जाए यहां सारे ओफिसे जी हैं सारे मिन च्छाहतारीक को रात ग्यारां बजे ड्राफ keeping साथ बजे सुबा भूस्तवा में व मोर्ड़ साथ णरी को पकेश हो रहा है साथ आरीक को पास किया जा रहा है और सब्सक्राइब करना चाहते हैं जिस आर्टिकल को लिखने में दो साल से ज्यादा समय लगाया इसके सारे विद्वानों ने बावा साहब ने मतलब रात एक एक दो बज़े तक मेहनत की उसको आपने मिन्टों यू बदल दिया आपको कैबिनेट के मंत्री को पता नहीं आठ त संसत में जवाब दे रहे हैं एक प्रश्ण के जवाब में कि अपर कास्ट के गरीबों को आरक्षन देने का कोई प्रस्ताव पेंडिंग नहीं है हमारे पास जिस दिन वह पारित हो रहा है आप आप कलपना कीजिए कि सरकार किस किस पा रही है तो यह जो प्रतिक्रांति का स समय है लगभग मैं इसकी तुलना करता हूं जो बहुत सम्राट गस्में बहुत सम्राट ब्रदत को मार कर जो पुष्मत्र सुंग ने इस देश में फिर से ब्राह्मनवाद के स्थापना की थी लगभग वैसा समय है 2015 में आपके तेश्ची जी अलिय अन्वर साब आपके विहार में जब वो कहते हैं महान भागवत कि हम समिधान को की समीच्छा करना चाहते हैं कोशिच हुई थी पिछले वार विवाजपई जी के समय में उन्हें समीच्छा आयोग बनाय था उसकी रिपोर्ट आई थी आप लेकिन यह समीधान इस देश में महनुवादियों के रास्थे का बहुत बढ़ा रोडा है जो annexτο grandson है उनके रास्थे तुर्वादी है नहीं है यह राइट है और आपको लगता है कि यह समीधान अगर है तो यह देश नहीं था ना आज से सौ साथ होने वाला है आप कलपना किजिए इस समय इस देश का वंचित को यह लगेगा कि इस देश में यह जो संविधाने जिसको तोड़ मोड़ो दिया गया रहा है कंस्टिचूशन हमें हमारे जो महत्वा कांचा है पूरा नहीं कर रहा है मातला आप कलपना किजिए उस देश की तो यह जो चीफ जस्टिस साहब हमें अलर्ट कर रहे हैं उस इस्थिती से अगर बचाना है हमें कोई नहीं चाहता है कि वो देश उस इस्थिती में जाय जहां और इसको बचाना है तो इस समय गरत्सका आध में है समिधान विरोदियों में समय अगर रोश्टर लागू होता है तो इस देश में से स्टोबी सी पढ़ाने नहीं जाएगा फिर से गुरुकूल सिस्टम आएगा और एक लवे कांग उठा फिर से काता जाएगा अगर आपको अपने एक लवे कांग उठा बचाना है और देखिए एक टीचर इस समय आएगा वगले 30 साल तक रहेगा और आप जानते हैं इंपरिकल डाटा है इसका की अपर कास्ट का टीचर लोगर कास्ट के टीचर स्टुएंट्स को इंटर्व्य वाइवा में कम नंबर देता है इस देश में है आपको चाहियत में देता हूं नहीं देते हैं नंबर पर आप वह अपमानित करते हैं मेरे साथ के दो दो स्टुट कास्ट के बच्चे क्लास में गुशते तो टीचर कहता था दो बहला आगए उसका हुमिलेशन सोचिए वह बच्चा क्या पढ़ेगा क्या सोचेगा इस ह सब्सक्राइब से हमारे बच्चे अगले तीस साल तक ना गुजरें अभी की न्युक्तियों का मामला है और यह अगर इस से में भर दिया जो की भर देंगे अगले दो महिने में तो अगले तीस साल के पूरी उन्वर्सिटी फिक्स हो जाएंगी जिस तरह आज उन्चास सें पूरी ताकत के साथ कुछ नहीं समझ में आ रहा है अभी आपको लगता है कि निकाली अपने मुबाइल रिकॉर्ड कीजिए भाषन अप्लोड कीजिए दस लाख लोगों तक आज आप अगले एक गंटें पहुचा सकते हैं कौन रोक सकता है इसको आपके हाथ में टूल है आप इन बातों को रखिए और 31 तारीक को मुझे लगता है कि दिल्ली में बहुत बड़ा प्रदर्शन होने वाला है मंडी हाउस से लेकर संसद मार्ज तक संसद भौन तक उसमें शामिल हो यह और सिधा इस समय मेरे खाल से बहुत सारे इस उठा रहे थे कि स्पी क्या करें बीएसपी क्या करें मुझे लगता चोड़ना चाहिए इस समय हम भारत के नागरिक के तौर पर समभिधान के रक्षा के अपने पवित्र दाइप्तों को पूरा करें मेरे ख्याल से यह एजंडा है यही हमारे पॉलिटिक्स का एजंडा है बहुत-बहुत भ